आज हम बनाने जा रहे हैं मोतियों के लक्ष्मी जी के चरण जिससे मराधियों बोलते हैं लक्ष्मी जे पाउलर तो चलिए देखते हैं कैसे बनाएंगे और उसके पहले प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन भी दबाईए जिससे जब भी मैंना या वीजियो डालो आपसे तुरंत मिल सकें तो देखते हैं इसके लिए हमें किन किन सामगरी की जरूरत होगी मोती, red color के लिए हमने ये white मोती है और golden मोती इसी के साथ हमें लगेगा आप धागा ले सकते हैं या इस तरीके से nylon wire ले सकते हैं catchy और सुई और इसमें हमने ये nylon का धागा पिरो लिया है तो चलिए हम इसे बनाना शुरू करते हैं तो इसके लिए हम लेंगे पहले एक red मोती तीन वाइड मोती एक golden और फिर तीन वाइड देखे इस तरीके से एक red तीन वाइड एक golden तीन वाइड इस तरीके से ये हमारा तयार हो गया अब हमें इस red वाले में से इसको एक बार गुमा लेना है देखे अभी हम यहां तक आये हैं हमें वापस यहां तक आना है white तक आना है ताकि ये थोड़ा सा tight हो चाएगा ये देखे यहां से हमने शुरू किया गुमा के हम यहां तक आयें red तक वापस आते हैं अब हमें फिर से एक red लेना है दो हमें अब लेना है white और एक लेना है हमें golden एक red दो white एक golden फिर रोएंगे हम इससे इस तरीके से अब हमें ये जो तीन white हैं इसमें से निकालना है ये देखे ये तीन हमने white लिये हैं इसमें से हम निकालेंगे ये देखे इस तरीके से अब हम red के भी पास से निकाल लेंगे देखे इस तरीके से बन जाएगे अब हमें फिर से एक लेना है red दो लेना है white और एक लेना है golden एक red, दो white, एक golden फिर हम पिरोएंगे इसको और ये जो दो white हैं इन दोनों में से हम निकालेंगे अब इस red में से भी हम एक बार इसे निकाल लेंगे यह रेना है आ पिर पर पर लेना है यह वान टूती जैसे लक्षमी जी के अपने पैर होते है na पाँच उंगलिया हैं वैसे यह एक दो तीन होगी हैं हमें 2 और बनानी हैं अब फिर से लेंगे हम एक रेड, दो वाइट, और एक गोल्डन एक रेड, दो वाइट, एक गोल्डन और फिर ये जो वाइट है दो इसमें से हम इसको निकाल लेंगे और फिर ये जो रेड है इसमें से रेड में से निकाल लेंगे अब ये एक दो तीन चार हो गए हैं अब हमें एक रेड लेना है एक वाइट लेना है और एक ही हमें बुल्डन लेना है हमने एक रेड लिया एक वाइट एक बुल्डन अब इसमें से फिर वही करेंगे इसमें से निकालेंगे और एक रेड है इसमें से निकालेंगे इस तरीके से ये एक दो तीन चार पांच कंप्लेट हो गए हैं अब हम इन दोनों में से भी इसको धागे को निकाल लेंगे वाइट और गोल्डन में से तो ये उंगलिया बन गई है अब हम नीचे का बनाएंगे हिस्सा इसके लिए हमें लगेगा तीन गोल्डन मोती लिए हैं हमने अब हमको इसमें और इसमें इन दो में से हम निकालेंगे दो में से हम ये सुई निकाल लेंगे अब हमें फिर लेना है दो मोती दो हमने लिए हैं गोल्डन मोती और अब हम एक दो और ये तीन ये तीन गोल्डन मोती में से हम इसे निकालेंगे सुई को अपने एक दो और तीन तेन इस तरीके से बनाएं फिर हम लेंगे दो मोती ती का अब ये दो इस तरीके से बनाएं फिर हम लेंगे दो में पॉल्डन मोती फिर हमें इसे एक गोल्डन, दो और तीन, इन तीन गोल्डन मोती में से सोई हमें निकालना है फिर हम दो गोल्डन मोती लेंगे फिर हमें एक, दो और तीन, इन तीनों में से सोई निकालने है अब हम लेंगे फिर से दो गोल्डन मोती और इन दोनों में से निकालेंगे, यह दो मोती सितम सोई निकालेंगे अब हम इन तीन गोल्डन में से सोई निकाल लेंगे अब यह हमारा इतना कंप्रीट हो गया है इसके आगे हम तीन लेंगे वाइट मोती तीन वाइट मोती लेंगे और इन दोनों में से हम निकालेंगे यह दो गोल्डन में से निकालेंगे अब इसके बाद हम लेंगे दो गोल्डन मोती दो वाइट लेंगे और यह एक यह जो वाइट है एक दो और तीन इन तीनों में से हम निकालेंगे यह वाइट यह एक गोल्डन और यह दूसरा गोल्डन वाइट एक गोल्डन और यह दूसरा गोल्डन देखे इस तरह जो से यह बन गया अब फिर हम दो लेंगे वाइट मोती दो फिर हम वाइट मोती लेंगे अब फिर यह एक गोल्डन और यह गोल्डन इन तीनों में से हम निकालेंगे अब हम फिर दो वाइट लेंगे मोती और इन दोनों में से निकालेंगे एक वाइट और एक गोल्डन मोती इसमें से हम इसे निकालेंगे यह देखिए एक white एक golden इसमे से हमें से निकाल लेंगे अब हम इस white यह जो दो white हैً इनमे से हम धागा निकाल लेंगे यह देखिए, एक white और एक यह इन दोनों में से हमें से निकाल लेंगे alam कि अब हम फिर तीन मोती लेंगे वाइल तीन वाइट मोती लेंगे और अब हम इन दोनों में से ये दो मोती हैं इसमें सुई निकाल लेंगे अब दो मोती लेंगे वाइट दो मोती लेंगे वाइल निकाल लेंगे और इन तीनों में से निकालेंगे, एक ये वाइट, एक ये वाइट और एक ये वाइट, इन तीनों में से हम सुई निकालेंगे ये वाइट, एक दो तीन, इन में से हम सुई निकालेंगे अब फिर दो मोती लेंगे वाइट दो वाइट लेंगे मोती फिर ये सेकेंड नावर में मोती ये एक दो और तीन ये तीन में से हम सोई निकाल लेंगे अब हम दो मोती लेंगे और इनको लेकर हम ये जो है सेकेंड नंबर का और ये थर्ड नंबर का इन दोनों में से हम इसे निकाल लेंगे अब सोई को हम एक, दो और तीन इन तीनों मोती में से सोई को निकाल लेंगे पहले एक में से निकाल लेंगे दो और तीन इन में से निकाल लेंगे अब हम लेंगे तीन वाइट मोती तीन वाइट मोती और ये दो वाइट में से हम निकालेंगे अब हम लेंगे तीन वाइट मोती और तीन वाइट मोती लेने के बाद ये जो दूख है बीच के इन दो मोती में से हम सोई निकालेंगे अब लेंगे हम दो वाइट मोती और ये एक दो और तीन ये जो तीन है इन तीनों में से हम तीनों मोती में से हम सोई निकालेंगे ये एक दो और ये तीन ये देखे पहला वाला छोड़के बाकी के तीन मोती में से हम सोई निकालेंगे अब हम लेंगे फिर से तीन वाइट मोती और ये जो दो हैं ये दो मोती में से हम निकालेंगे अब हम फिर से दो मोती लेंगे ये जो दो हैं बीच वाले मोती इन दोनों में से हम सोई निकालेंगे अब हमें सोई हमारी यहां पे लानी है जो धागा है वह सोई धागा जो है यहां आना चाहिए तो हम इन दो मोती में से फिर सोई निकाल लेंगे अब हम तीन मोती लेंगे वाइट अब हम फिर से तीन वाइट मोती लेंगे और इन दोनों में से निकालेंगे एक और दो यह दो में से हम दो मोती में से फिर हम सोई निकालेंगे अब हम दो मोती लेंगे फिर दो मोती लेंगे और दो मोती लेंगे एक दो और तीन इन तीनों मोती में से हम सोई निकालेंगे अब हम फिर से दो मोती लेंगे दो मोती लेंगे और दो मोती के बाद हम यह एक दो इन दोनों में से हम सोई निकालेंगे अब हम फिर से दो मोती लेंगे और यह दो मोती को हम यह जो लास्ट राइक छोड़के यह जो दो हैं सेकेंड लास्ट रो थर्ड इन दोनों में से हम यह दो मोती लेंगे अब धागा हमारा यहां है धागा यहां आना चीए इन दोनों में से भी हम धागे को निकाल लेंगे अब फिर से हम दो मोती लेंगे वाइल्ट और ये दो मोती इन दोनों में से निकालेंगे अब हमने फिर तीन लिये हैं सफेद मोती अब ये जो दो मोती हैं इन में से हम सुई निकालेंगे ये दो मोती में से सुई निकालेंगे अब हम दो मोती लेंगे फिर और ये तीन मोती हैं इसमें से हम सुई निकालेंगे अब फिर सुई का जो धागा है हमारा वह हमें यहां चाहिए तो हम इन दोनों में से धागा निकालेंगे अब फिर हम दो मोती लेंगे दो मोती लेंगे और ये जो दो हैं इन दोनों में से हम सुई निकालेंगे अब हमें धागा यहां चलिए तो हम इन दोनों मोती में से सुई निकालेंगे अब हम गोल्डन तीन मोती लेंगे गोल्डन हम तीन मोती लेंगे और इन दोनों में से ये दो लास्ट के मोती हैं इन दोनों मोती में से हम सुई निकालेंगे अब फिर दो लेंगे गोल्डन और यह एक गोल्डन और यह दो वाइट इन तीनों में से हम सुई निकालेंगे अब फिर दो गोल्डन लेंगे और इसके बाद हम यह एक दो इन दोनों में से एक गोल्डन एक वाइट इन दोनों में से हम सुई निकालेंगे अब भागे को हमें फिर इस जगह लाना है तो यह दो गोल्डन में से हम सुई निकालेंगे अब फिर हम तीन मोती लेंगे गोल्डन और यह दो जो है लास्ट के इन दोनों में से हम सुई निकालेंगे सुई निकालेंगे अब दो गोल्डन लेंगे मोती और यह दो और तीन इन तीनों में से हम सुई निकालेंगे यह एक यह जोसरा और यह दो तीनों में से हम सुई निकालेंगे अब फिर दो गोल्डन मोती लेंगे हम और यह दो बीच में जो हैं इन दोनों में से हम सुई निकालेंगे अब फिर हमें धागा यहां लाना है तो यह दो मोती में से हम सुई निकालेंगे यह एक में से निकाला अब यह दूसरे में से निकाला अब यह हमारा लगभग कंप्लीट हो गया है अब हमें सिर्फ सिंगल एक मोती लेना है इस तरीके से हम यहां लगाएंगे तो हम इन दोनों में से इसको निकाल लेंगे अब हम यह जो इसके आगे वाला है इसमें से भी निकाल लेंगे और यह जो है यहां से इसमें से लेकर इसमें भी निकालेंगे और हम यहां तक आएंगे क्योंकि हमको एक मोती यहां और लगाना है तो यह कंप्लीट राउंड करके हम यहां आएंगे अब यह दो और है इन दोनों में से और निकालेंगे यहां आगे हम यह राउंड कंप्लीट करके अब एक मोती हम यहां सिंधन लगाएंगे तो यह हमारा कंप्लीट होगा यहां इसको हम इसमें निकालेंगे पीछ वाले में से देखे यह राउंड अब कंप्लीट होगा अब यहां से हम इसको आगे ले जाते और धागे को नौट लगा देंगे अब यहां होगा दागे शुट नौट लगा देंगे अब यहां होगा अब कर दो लगा अब को आज का यह वीडियो अगर आपको यह वीडियो प्रूप्लीट है इसी तडिके से हम दूसरा भी बनाएंगे तो कैसा लगा आपको आज का यह वीडियो अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए थैंक यू